नमस्कार दोस्तों, मौसम tajamausam में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर साथियों, अब तो भीषण कोहरा, ठंड और शीतलहर किसान भाइयों के लिए भी दोस्तों मुश्किलें खड़ी कर रहा है। किसान भाइयों के लिए चेतावनी जारी की गई है। कई राज्यों में सरसों, चना, आलू और टमाटर की जो फसलें हैं वो भीषण कोहरे और ठंड की वजह से खराब हो रही हैं। दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में पड़ रही कड़ाके की ठंड से दोस्तों लोग परेशान हैं। वहीं राजधानी में शीतलहर का अलर्ट भी जारी किया गया है। राजधानी दिल्ली समेत समूचा उत्तर भारत कड़ाके की ठंड से बेहाल है। घना कोहरा और शीतलहर से लोगों की हालात खराब है। पंजाब से लेकर बिहार तक भीषण ठंड और घने कोहरे की स्थिति बनी हुई है। वहीं राजधानी दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और चंडीगढ़ में भी ठंड का कहर जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी इन इलाकों में अगले दो से तीन दिनों तक लोगों को कड़ाके की ठंड से राहत मिलने की कोई भी उम्मीद नहीं है। दिल्ली एनसीआर के साथ उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में बीते 24 घंटों में दिन भर घना कोहरा छाया रहा। ऐसी ही स्थिति दोस्तों रात को भी रही। कई स्थानों पर यहां पर रात को भी घना कोहरा देखने को मिला, जिसकी वजह से विजिबिलिटी काफ़ी कम हो गई। घने कोहरे के चलते अंबाला, हिसार, बहराइच और गया में विजिबिलिटी घटकर मात्र 50 मीटर ही पड़ी। उधर पहाड़ों पर जो इलाके हैं यहाँ पर लगातार बर्फबारी हो रही है। हिमाचल प्रदेश के मनाली में अटल टनल के दक्षिणी हिस्से में भारी बर्फबारी हुई है, जिसके चलते मैदानी इलाकों में भी तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई है। राजधानी दिल्ली में बीते 24 घंटों में लगातार शीतलहर का पांचवा दिन रहा। इस दौरान यहां न्यूनतम पारा 5 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया। मौसम विभाग के मुताबिक पिछले एक दशक में इस साल जनवरी में राजधानी दिल्ली में सबसे लंबी शीतलहर चल रही है। भारत मौसम विभाग ने कई इलाकों के लिए कोहरे का अलर्ट जारी किया है। आईएमडी ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि पंजाब से बिहार, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में आज घने से बहुत घना कोहरा छाया रहेगा। मौसम विभाग के पूर्व अनुमान के मुताबिक उत्तर पश्चिमी राजस्थान, जम्मू संभाग, पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार के अलावा त्रिपुरा के कुछ हिस्सों में भी घना कोहरा देखा जा सकता है। वहीं भीषण कोहरे की वजह से हाईवे पर लगातार एक्सीडेंट के मामले सामने आ रहे हैं। इस कारण ड्राइवर भाइयों को भी मैं दोस्तों चेतावनी दूंगा और रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी गाड़ी ड्राइव करो तो बड़ी सेफ्टी से करो, क्योंकि दोस्तों इस प्रकार के हादसे नहीं हो। घने कोहरे के चलते हवाई यात्रा करने वालों को भी भारी परेशानियों का सामना पड़ रहा है, क्योंकि कोहरे के चलते कई फ्लाइट्स लेट हो रही हैं। वहीं दोस्तों लगभग 40 से 45 ट्रेनें इस समय लेट चल रही हैं, वो भी लगभग एक से लेकर और सात घंटे तक। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब करें तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। चैनल सब्सक्राइब करें।